नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 5 मार्च, दिन मंगलवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बड़े पैमाने पर अधिकारियों का तबादला। Bihar में BSNL 5G service को करेगा लॉन्च। dragon fruit की खेती में sprinkler पद्धति के उपयोग से होगा फायदा। आज प्रदेश का तापमान रहेगा सुस्त। ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करने पर एक दिन में कई बार कट सकता है चालान। पुराने आधार कार्ड को जल्द अपडेट कराना है जरूरी। भारत बनाम इंग्लैंड के पांचवें टेस्ट मैच से पहले बारिश ने बढ़ाई टेंशन। अब चलिए बढ़ते हैं अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दिल्ली विश्वविद्यालय में non-teaching के पदों पर निकली भर्ती। non-teaching staff के 36 पदों पर दिल्ली विश्वविद्यालय के श्री अरबिंदो कॉलेज में भर्ती आई है। इन पदों पर आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 मार्च या रोजगार समाचार पत्र में विज्ञापन प्रकाशित होने के 15 दिन के अंदर है। इस भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट www.aurobindo.du.ac.in पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। इस भर्ती के आवेदन के लिए आपसे आवेदन शुल्क के रूप में पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे। हालांकि जो लोग आरक्षित वर्ग से हैं या महिला उम्मीदवार हैं उन्हें आवेदन शुल्क नहीं देने होंगे। भर्ती से संबंधित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को और आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं। Bihar में बड़े पैमाने पर अधिकारियों का तबादला। Bihar में बड़े पैमाने पर अधिकारियों का तबादला किया गया है। राज्य में सात IAS अधिकारियों का ट्रांसफर हुआ है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इससे संबंधित सूचना को जारी किया है। राज्य में प्रशासनिक फेरबदल किया गया है। विभूति रंजन चौधरी को नगर आयुक्त को samastipur भेज दिया गया है। साथ ही इन्हें उपभोक्ता संरक्षण, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के पद पर भेजा गया है। शैलजा शर्मा को लघु जल संसाधन विभाग का प्रदत्त अपर सचिव नियुक्त किया गया है। इधर लोकसभा चुनाव से पहले डीएसपी स्तर के 22 पुलिस पदाधिकारियों का भी तबादला किया गया है। गृह विभाग ने इससे संबंधित सूचना जारी की है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे राम गोपाल बजाज के बारे में। ये भारतीय रंगमंच निदेशक, हिंदी फिल्म अभिनेता और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के पूर्व निदेशक रह चुके हैं। इनका जन्म आज के दिन वर्ष 1940 में Bihar के दरभंगा जिले में हुआ था। ये मासूम और हिप हिप हुर्रे जैसी कई फिल्मों में चरित्र भूमिकाओं में नजर आ चुके हैं। अभी हाल में ही आई फिल्म जॉली एलएलबी 2 में अधिवक्ता रिजवी साहब की भूमिका इन्होंने ही निभाई थी। इन्हें इनके क्षेत्र में सराहनीय कार्यों के लिए कई सम्मानों से सम्मानित किया जा चुका है, जिनमें वर्ष 2003 में इन्हें मिला पद्मश्री पुरस्कार और उन्नीस सौ छियानवे में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार शामिल है। dragon fruit की खेती में sprinkler पद्धति का उपयोग से होगा फायदा। dragon fruit की खेती में सिंचाई के लिए sprinkler पद्धति का उपयोग करने से किसानों को लाभ पहुंचेगा। इस तरह से वे पैदावार को बढ़ा सकते हैं। आपको बता दें कि Bihar सरकार की ओर से इसके लिए 80% तक का अनुदान दिया जा रहा है। किसानों के लाभ देखते हुए साथ ही खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने ये फैसला लिया है। वहीं अनुदान प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए उद्यान निदेशालय की आधिकारिक वेबसाइट horticulture dot Bihar dot G O V dot I N पर विजिट कर सकते हैं। विभाग की वेबसाइट पर इस योजना से संबंधित अधिक जानकारी भी प्राप्त की जा सकती है।
Bihar में BSNL 5G service को करेगा लॉन्च। Bihar में जून तक BSNL 5G सेवा को लॉन्च करेगा। इसे 5G spectrum आवंटित हो चुका है। आपको बता दें कि देश भर में नौ नेटवर्क इलाके को खत्म करने की तैयारी की जा रही है। इसी कड़ी में राज्य को 1100 करोड़ की राशि प्रदान की गई है। वहीं देश भर में 26 से तीस हजार करोड़ रुपए आवंटित हुए हैं। इसके बाद सीमावर्ती पहाड़ी इलाकों में भी नेटवर्क की समस्या खत्म हो जाएगी। जानकारी के अनुसार देश भर में कुल छब्बीस हजार गांव ऐसे हैं जहां नेटवर्क की समस्या है। सभी इलाकों में नेटवर्क हो इसके लिए तैयारी की जा रही है। आपको बता दें कि BSNL पहले 4G support के लिए काम करेगा, इसके बाद 5G कार्य की शुरुआत की जाएगी। ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करने पर एक दिन में कई बार कट सकता है चालान। ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करने पर एक दिन में कई बार चालान कट सकता है। कई लोगों को ऐसा भी लगता है कि एक दिन में उनका दूसरी बार चालान नहीं कर सकता। आपको बता दें कि ओवर स्पीडिंग, सीट बेल्ट नहीं पहनना आदि मामलों में एक दिन में दो बार चालान भी कर सकता है, क्योंकि ओवर स्पीडिंग और सीट बेल्ट नहीं पहनने की गलती आप जानबूझकर कर रहे हैं। इसको लेकर आपका एक ही दिन में कई बार चालान कर सकता है। वहीं हेलमेट नहीं पहनने के मामले में आपका एक दिन में एक ही चालान कटेगा, क्योंकि इस गलती को आप तुरंत नहीं सुधार सकते हैं। IAS अधिकारी ब्रजेश मल्होत्रा ने Bihar के मुख्य सचिव का संभाला पदभार। Bihar के मुख्य सचिव का पदभार IAS अधिकारी ब्रजेश मल्होत्रा ने ग्रहण कर लिया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुझे इस पद के लिए लायक समझा है, इसके लिए मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं। फिलहाल सबसे बड़ी चुनौती लोकसभा चुनाव को अच्छे ढंग से संचालन करना है। साथ ही Bihar में हो रहे विकास कार्यों को आगे बढ़ावा देना भी एक चुनौती है। मुख्य सचिव ने कहा है कि सीएम नीतीश कुमार की सोच को हम सभी लोग मिलकर पूरा करेंगे। आपको बता दें कि ब्रजेश कुमार को मुख्य सचिव कार्यालय में आमिर सुबहानी ने पदभार सौंपा है। साथ ही उन्होंने वीआरएस का फैसला लिया है। Bihar में आरक्षण के दायरे को बढ़ाने के मामले में हाईकोर्ट में होगी सुनवाई। Bihar में आरक्षण के दायरे को बढ़ाने के मामले में हाईकोर्ट में आज सुनवाई होगी। आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट राज्य सरकार के द्वारा आरक्षण की सीमा को बढ़ाकर पैंसठ फीसदी करने के मामले में सुनवाई करेगा। चीफ जस्टिस के वी चंद्रन के खंडपीठ इस मामले में सुनवाई करेगी। गौरव कुमार और अन्य लोगों ने इस मामले में जनहित याचिका दायर की है। वहीं सरकार ने कानून लाकर आरक्षण के दायरे को बढ़ा दिया है। पटना हाईकोर्ट ने इसे चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए इस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। साथ ही राज्य सरकार को इस पर जवाब देने के लिए कहा था। वहीं अब इस मामले में कोर्ट में सुनवाई होगी। Bihar पैटर्न में आज हम बात करेंगे गुरपा हिल के बारे में। ये पहाड़ Bihar के गया जिले में स्थित है, जो खूबसूरत प्राकृतिक नज़ारे और ऐतिहासिक स्थानों के लिए लोगों के बीच जाना जाता है। यहाँ पर महाकश्यप ने निर्माण किया था। ये बुद्ध के अंतिम शिष्य थे। इसे लोग गुरपद गिरी या कुकुटपद गिरी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर आपको बेहद ही खूबसूरत प्राकृतिक नज़ारे, जंगल, झरने, सूर्योदय और सूर्यास्त के नज़ारे देखने को मिलेंगे। धार्मिक रूप से भी ये पहाड़ी पर्यटकों के बीच काफी प्रसिद्ध है। इस पहाड़ी पर स्थित एक मंदिर है जिसे लेकर ये मान्यता है कि यहाँ भगवान विष्णु के पैरों के निशान हैं। इस स्थान पर बौद्ध और हिंदू धर्म में आस्था रखने वाले कई लोग आते हैं। यदि आप भी यहाँ से खूबसूरत प्रकृति नज़ारे का आनंद लेना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं।
Bihar के पैंतीस जिलों में विद्युत शवदाह गृह का होगा निर्माण। Bihar के पैंतीस जिलों में विद्युत शवदाह गृह का निर्माण किया जाएगा। बुडको के प्रबंध निदेशक ने पटना हाई कोर्ट में ये जानकारी दी है। उन्होंने कोर्ट में हलफनामा दायर किया है। इसमें कहा गया है कि सभी पैंतीस जिलों के मुख्यालय में शवदाह गृह का निर्माण किया जाएगा। इस योजना को मोक्ष धाम के नाम से जाना जाएगा। वहीं इसके निर्माण में बीस हजार सात सौ सैंतीस लाख रुपए की लागत आएगी। मुख्य न्यायाधीश विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति हरीश चंद्रन की खंडपीठ में सुनवाई हुई थी। इसके बाद कोर्ट ने विद्युत शवदाह गृह के निर्माण कार्य को जल्द से जल्द पूरा करने का आदेश दिया है। पुराने आधार कार्ड को जल्द अपडेट करना है जरूरी। आधार कार्ड की बैंकिंग से लेकर सरकारी योजनाओं में जरूरत पड़ती है। वहीं अगर आपको आधार कार्ड से कोई गलती हो तो ये आपके लिए समस्या हो सकती है। आधार में नाम, पता या फिर जन्मतिथियों में गलतियां होने पर आपको परेशानी हो सकती है। यूआईडीएआई पुराने आधार को अपडेट करने की सुविधा दे रही है। वहीं सरकारी नियमों के अनुसार 10 साल पुराने आधार कार्ड को अपडेट करवाना जरूरी है। 14 मार्च तक आधार कार्ड को अपडेट करवाने पर आपको किसी भी तरह की राशि का भुगतान नहीं करना पड़ेगा। नाम, पता, फोटो, मोबाइल नंबर, जन्म तिथियों आदि को भी मुफ्त में अपडेट किया जा सकता है। इसके लिए आपको यूआईडीएआई की आधिकारिक वेबसाइट U I D A I dot G O V dot I N पर विजिट करने के मेरा आधार कार्ड सेलेक्ट कर अपडेट your service के ऑप्शन को चुनना होगा। इसके बाद लॉगिन करके अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। Bihar Degree कॉलेजों के शिक्षकों की सैलरी पर अपडेट। Bihar के डिग्री कॉलेजों के शिक्षकों के को वेतन भुगतान डीबीटी के माध्यम से किया जाएगा। इसे अनिवार्य किया गया है। इसके बाद तेईस कॉलेजों को लेकर यह अपडेट सामने आया कि शिक्षकों का वेतन भुगतान डीबीटी से नहीं हो रहा है। इसके बाद शिक्षा विभाग ने इसे गंभीरता से लिया है। विभाग ने इसमें पारदर्शिता लाने के लिए कहा गया है। शिक्षा विभाग ने संबंधित कॉलेजों से 10 मार्च तक का स्पष्टीकरण मांगा है। इसके साथ ही ऐसे कॉलेजों की अनुदान राशि को जारी करने पर रोक लगा दी है। डीबीटी के द्वारा वेतन भुगतान नहीं करने के मामले को शिक्षा विभाग ने गंभीरता से लिया है। वहीं शिकायत मिलने पर कार्रवाई की बात कही है। एमएलसी चुनाव को लेकर आज नामांकन करेंगे सीएम नीतीश कुमार। Bihar विधान परिषद में 11 सदस्यों की कार्यकाल खत्म होने जा रहे हैं। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने नोटिफिकेशन को जारी कर दिया है। वे आज अपना नामांकन दर्ज करेंगे। वहीं सीएम नीतीश विदेश दौरे पर भी जाने वाले हैं। इससे पहले वे अपना नामांकन दाखिल करेंगे। सीएम नीतीश कुमार का कार्यकाल 6 मई तक का है। वहीं जदयू कोटे में एमएलसी के लिए दो सीट है। मालूम हो कि सीएम नीतीश कुमार के साथ ही पूर्व सीएम राबड़ी देवी, भाजपा नेता सैयद शहनवाज हुसैन, जदयू के नेता संजय झा, भाजपा नेता मंगल पांडे आदि का कार्यकाल खत्म हो रहा है। आज प्रदेश का तापमान रहेगा शुष्क। मार्च महीने की शुरुआत के साथ ही एक तरफ प्रदेश के तापमान में जहां बढ़ोतरी देखने को मिली, तो वहीं दूसरी तरफ सक्रिय हुए पश्चिमी विक्षोभ के कारण प्रदेश के मौसम में थोड़े बहुत बदलाव देखने को मिल रहे हैं। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश का मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में आज का अधिकतम तापमान 28 से 30 डिग्री और कुछ जगहों पर 30 से 32 डिग्री रहने की बात कही गई है। वहीं प्रदेश में न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री रहने की बात कही गई है। आने वाले दो दिनों तक मौसम में किसी प्रकार के कोई बदलाव देखने को नहीं मिलने वाले हैं।
nalanda में स्कूली बैग से सैंतीस विदेशी शराब की बोतल बरामद। nalanda में स्कूली बैग से सैंतीस विदेशी शराब की बोतल बरामद हुई है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर Bihar शरीफ रेलवे स्टेशन के पास से भारी मात्रा में विदेशी शराब की बोतल को बरामद किया है। वहीं एक तस्कर को भी मौके से गिरफ्तार किया गया है। हालांकि पुलिस को देखते ही दो तस्कर मौके से फरार हो गए हैं। जानकारी के अनुसार गिरफ्तार युवक दीपनगर थाना इलाके के कसीमचक निवासी मिथिलेश सिंह का बेटा कुंदन कुमार है। इसके दो साथी बंटी और निवास फरार हो गए हैं। पुलिस इनकी तलाश कर रही। साथ ही पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। जमुई जिले ने आकांक्षी जिला कार्यक्रम में किया शानदार प्रदर्शन। जमुई जिले ने आकांक्षी जिला कार्यक्रम में शानदार प्रदर्शन किया है। इसको लेकर जिलाधिकारी राकेश कुमार ने जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि नीति आयोग की रिपोर्ट में जिले का पूरे देश में बेहतर प्रदर्शन करने करना खुशी की बात है। डीएम के अनुसार उनकी प्राथमिकता नक्सल क्षेत्रों का विकास करना रहा है। इसको लेकर वे नक्सल प्रभारी क्षेत्रों का भ्रमण करते रहे हैं ताकि यहां के लोगों को मूलभूत सुविधाएं मिलती रहें। जिले का विकास करने के मामले में जिला प्रशासन के सभी अधिकारियों की भूमिका अहम है। डीएम ने इसके लिए पूरे जिला वासियों को प्रशासन की ओर से शुभकामनाएं दी हैं। खेसारी लाल यादव ने बाबा बागेश्वर से की मुलाकात। भोजपुर के एक्टर खेसारी लाल यादव ने बाबा बागेश्वर से मुलाकात की है। बागेश्वर धाम के सरकार पंडित धीरेन्द्र शास्त्री से खेसारी लाल यादव ने आशीर्वाद दिया। इसके साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी शेयर किया है। इसमें बाबा बागेश्वर एक सिंहासन पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं। वहीं खेसारी लाल यादव उनके चरण में बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। मालूम हो कि खेसारी लाल यादव हिट मशीन के नाम से जाने जाते हैं। वहीं इनसे पहले अक्षरा सिंह और मनोज तिवारी भी बाबा बागेश्वर के से मुलाकात कर चुके हैं। अब खेसारी लाल यादव बागेश्वर धाम पहुंचे हैं। भाजपा के नेताओं ने सोशल मीडिया पर बदला अपना परिचय। भाजपा के नेताओं ने सोशल मीडिया पर अपना परिचय बदल दिया है। दरअसल राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा था कि उनका परिवार कौन है। इस पर पीएम मोदी ने कहा है कि पूरे देश के लोग उनके परिवार हैं। साथ ही साल 2024 का नारा दिया है कि मैं मोदी का परिवार हूं। वहीं इसके बाद भाजपा के सभी नेताओं ने सोशल मीडिया पर अपना परिचय बदल लिया है। Bihar के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स अपने नाम के साथ लिखा है कि मोदी का परिवार। इनके अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय गृह मंत्री नित्यानंद राय, भाजपा सांसद मनोज तिवारी ने भी अपने सोशल मीडिया बायो में बदलाव किया है। मृत्युंजय तिवारी ने भाजपा पर बोला हमला। राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के खिलाफ देश में जो माहौल है, इसमें जनता के मन में आक्रोश है। ऐसे में इसका एहसास भाजपा के उम्मीदवारों को होने लगा है। आसनसोल से भाजपा ने पवन सिंह को उम्मीदवार बनाया। इसके बाद उन्होंने यहां से चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। वहीं इसके बाद अक्षरा सिंह का नाम सामने आ रहा है। राजद प्रवक्ता ने कहा है कि इन्हें चुनाव लड़ने के लिए नेता या राजनीतिक कार्यकर्ता नहीं मिल रहे हैं, इस कारण ये कलाकारों पर भरोसा जता रहे हैं। भाजपा का साल 2024 के लोकसभा चुनाव में सफाया तय है। आरजेडी के नेता ने कहा है कि चुनाव में 400 क्या बल्कि भाजपा को 40 सीट भी नहीं आने वाली है।
आनंद मोहन की रिहाई मामले में सुप्रीम कोर्ट में हुई सुनवाई। आनंद मोहन की रिहाई मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई है। गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की पत्नी ने कोर्ट में याचिका दायर की थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस मामले में विस्तृत सुनवाई होगी। शीर्ष अदालत ने प्राथमिकता के आधार पर इस मामले को सूचीबद्ध करने का विश्वास दिया है। दरअसल Bihar सरकार के द्वारा नियमों में बदलाव के बाद पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई हुई थी। इसके बाद दिवंगत जिलाधिकारी की पत्नी ने इस फैसले को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। इस रिहाई को पूरी तरह से गलत बताया है। भारत बनाम इंग्लैंड के पांचवें टेस्ट मैच में पहले बारिश ने बढ़ाई टेंशन। भारत बनाम इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में आखिरी मैच हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में खेला जाना है। ये सात मार्च से शुरू होगा। वहीं इससे पहले बारिश ने सभी की चिंता को बढ़ा दिया है। मालूम हो कि फिलहाल भारत ने तीन एक से बढ़त हासिल कर ली है। फाइनल मुकाबले से पहले बारिश ने सभी की चिंता को बढ़ा दिया है। मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि टेस्ट मैच के दौरान बारिश को हो सकती है। यहाँ ओले के साथ वर्षा की आशंका जताई गई है। वहीं ऐसा होने पर खेल को रोका जा सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक इस दिन उच्चतम तापमान सात डिग्री तक रहेगा, जबकि न्यूनतम तापमान चार डिग्री सेल्सियस होगा। इंग्लैंड के खिलाड़ियों को इस तापमान की आदत है, लेकिन भारत के खिलाड़ियों की परेशानी बढ़ सकती है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस में भारत और तेरह अन्य देशों ने इंडियन ओशन रीम एसोसिएशन के गठन की घोषणा की थी। आज के दिन वर्ष 2008 में महाराष्ट्र के राज्यपाल एस एम कृष्णा ने अपने पद से इस्तीफा दिया था और भारत ने समुद्र से जमीन पर हमला करने वाले ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। आज के दिन उद्योगपति विजय माल्या ने 18 लाख रुपए में बापू के विरासत को खरीदा था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में भारतीय हॉकी के बेहतरीन परिरक्षकों में से एक प्रगट सिंह का जन्म हुआ था। आज के दिन वर्ष 1913 में भारतीय शास्त्रीय संगीत की प्रसिद्ध गायिका गंगूबाई हंगल का जन्म हुआ था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे होली उपहार योजना 2024 के बारे में। इंटरनेट के ज़माने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हों ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में यूट्यूब पर एक चैनल द्वारा एक फर्जी खबर चलाया जा रहा। चैनल पर कहा जा रहा कि होली उपहार योजना 2024 के तहत सभी के बैंक खाते में केंद्र सरकार द्वारा दो हजार रुपए की धनराशि दी जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि यूट्यूब पर चलाया जा रहा ये वीडियो पूरी तरह से फर्जी है। केंद्र सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है, इसलिए इस तरह के फर्जी वीडियो पर विश्वास ना करें और इसे किसी को शेयर करने से भी बचें। इस संबंध में पीआईबी ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स पर इस खबर को साझा किया है और इसे पूरी तरह से फर्जी करार दिया है। व्हाट्सएप अब अपने इस फीचर के जरिए दूसरे ऐप्स को करेगा सपोर्ट। हम में से कई लोग ऐसे हैं जिनके लिए व्हाट्सएप सोशल मीडिया के सबसे पसंदीदा चैट प्लेटफॉर्म में से एक है। व्हाट्सएप अपने यूजर्स के लिए भी समय समय पर कई ऐसी सुविधाएं लेकर आता है ताकि उनके यूजर्स को किसी परेशानी का सामना न करना पड़े। अब इसी कड़ी में व्हाट्सएप में एक और नया फीचर जुड़ने वाला है। दरअसल डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के मुताबिक आने वाले नए फीचर में ऐसा डिजाइन किया जाएगा जिससे थर्ड पार्टी चैट्स को भी मैनेज किया जा सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक व्हाट्सएप ने EU regulatory agency digital markets act को बताया है कि वह यूजर कम्युनिकेशन को बेहतर करने के लिए चैट इंटरऑपरेबिलिटी।
पर काम कर रहा है। ये दूसरे ऐप्स को भी सपोर्ट करेगा। दानापुर जोगबनी ट्रेन की हुई शुरुआत। पटना से जुड़ी मिथिला दानापुर जोगबनी ट्रेन की शुरुआत हुई है। इसका परिचालन samastipur होकर किया जा रहा है। इस ट्रेन की शुरुआत हो जाने के कारण पटना से मिथिला के साथ ही कोसी और सीमांचल जुड़ गया है। आपको बता दें कि ये ट्रेन हर दिन दानापुर से खुलेगी। इसके बाद पाटलिपुत्र, हाजीपुर, muzaffarpur, samastipur, दरभंगा, सकरी, झंझारपुर, घोघरडीहा, निर्मली, सरायगढ़, राघोपुर, ललितग्राम, नरपतगंज एवं फारबिसगंज के रेलवे स्टेशनों पर रुकते हुए जोगबनी तक जाएगी। इस ट्रेन की शुरुआत हो जाने से लाखों लोगों को फायदा होगा। मालूम हो कि ये ट्रेन तीन सौ बत्तीस किलोमीटर तक का सफर तय करेगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, कहाँ पर दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? ऑप्शन ए है उज्जैन, ऑप्शन बी है अयोध्या, ऑप्शन सी है प्रयागराज, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है उज्जैन। हाल ही में फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट इंडिया ने किस पर पाँच दशमलव चार नौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शन ए है गूगल पे, ऑप्शन बी है फोन पे, ऑप्शन सी है Paytm payments bank limited, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड। हाल ही में भारत और किस देश के बीच विशाखापट्टनम में समुद्र लक्ष्मण अभ्यास का आयोजन किया गया है? ऑप्शन ए है श्रीलंका, ऑप्शन बी है मालदीव्स, ऑप्शन सी है मलेशिया, ऑप्शन डी है रूस। इसका सही उत्तर है मलेशिया। Bihar में किसके समय में पंजी प्रबंध का विकास हुआ था? ऑप्शन ए है कर्नाट शासक, ऑप्शन बी है गुप्त शासक, ऑप्शन सी है पाल शासक, ऑप्शन डी है हर्यक शासक। इसका सही उत्तर है कर्नाट शासक। पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? ऑप्शन ए है शेरशाह, ऑप्शन बी है अलाउद्दीन हुसैन शाह, ऑप्शन सी है इब्राहिम लोदी, ऑप्शन डी है राजकुमार अजीम। इसका सही उत्तर है शेरशाह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अरविंद कुमार मंडल, सुकुमार सिंह बादल, विकास कुमार दास, जितेंद्र पटेल, विजय सागर, राजीव कुमार, मोतीलाल कुमार, अबोध कुमार नंदनी, दीपक कुमार, कंचन कुमारी, शोभानंद ठाकुर, लवकुश कुमार, सीमा शर्मा, रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, नमन अतीक खान, मोहम्मद शाकिर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में पकड़े गए फर्जी शिक्षकों पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही।
Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।